मीडिया में मोदी के फैसले पर हवाबाजी कर रहे थे chirag paswan. मोदी के चाणक्य ने लगाया ऐसा दिमाग, निकल गई चिराग की सारी हवा। अमित शाह ने तोड़ दिया 100% स्ट्राइक रेट वाला भ्रम। दौड़े दौड़े बिहार से दिल्ली पहुंच गए मोदी के हनुमान। दोनों नाव में पैर रखकर चल रहे थे chirag paswan, खुद को समझ रहे थे राजनीति का बहुत बड़ा गुरु। फिर अमित शाह ने कर दी हालत टाइट। जी कहते हैं सियासत में ज्यादा उड़ना नहीं चाहिए, कब आपके पर कतर दिए जाएं कुछ पता नहीं चलता और कब आप जमीन पर गिर जाएं कुछ अंदाजा नहीं होता। मोदी के हनुमान यानी chirag paswan के साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। दरअसल केंद्रीय मंत्री chirag paswan और उनकी पार्टी यूं ही रडार पर नहीं आई। उनके लगातार दिए जा रहे ऊटपटांग बयानों ने मोदी सरकार को असहज कर दिया था। राजनीति में साफगोई तो ठीक है, मगर जब आप अलायंस पर निर्भर हो तो धैर्य की जरूरत होती है और हर मुद्दे पर थोड़ा सोच समझकर बोलना होता है, तोल मोल कर बोलना होता है। इसी तोल मोल की कमी और इसी समझ की कमी chirag paswan में साफ दिखाई दी, जिसका नतीजा ये हुआ कि पार्टी में टूट की खबरें मीडिया में आने लगी। इसके बाद chirag paswan फूलों का गुलदस्ता लेकर अमित शाह के दरवाजे पहुंच गए। सांसदों से वीडियो जारी करवाए गए। पिछले दो दिनों से सफाई पर सफाई खुद chirag paswan दे रहे हैं। यहाँ तक कि chirag paswan की इंजीनियरिंग की डिग्री भी विवादों में आ गई। कहा जा रहा है चिराग को 100% स्ट्राइक रेट का भ्रम हो गया था, जिसे अब bjp ने दूर कर दिया है। chirag paswan ने जिस फॉर्मूले पर अपनी राजनीति शुरू की थी, लगता है अब उसी फॉर्मूले पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। chirag paswan सत्ता में भी बने रहना चाहते थे और पीएम मोदी और bjp का विरोध भी करना चाहते थे, लेकिन हाल ही के घटनाक्रम से लगता है कि अब यह फॉर्मूला काम नहीं कर रहा। दरअसल chirag paswan ने मोदी की नीतियों पर सवाल उठा दिए थे, जिसके बाद bjp असहज हो गई और chirag paswan पर अंदरूनी तौर पर लगाम लगाने की कोशिशें शुरू हो गई। सबसे पहले chirag paswan के चाचा और उनके कट्टर विरोधी पशुपति पारस की पटना में बिहार bjp अध्यक्ष दिलीप जायसवाल से मुलाकात, फिर पशुपति पारस की दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करवाई गई। इसी बीच खबर आई कि chirag paswan की पार्टी में बगावत हो सकती है और उनके पांच में से तीन सांसद पार्टी छोड़ सकते हैं। बस चाचा के एक्शन और bjp की इसी चाल ने chirag paswan की नींदें उड़ा दी। सबसे पहले chirag paswan फूलों के गुलदस्ते के साथ अमित शाह के दरवाजे पहुंचे। बातचीत की डिटेल में चिराग ने सिर्फ इतना कहा कि मुलाकात के दौरान कई राजनीतिक बिंदुओं पर विस्तार पूर्वक चर्चा हुई है। वहां से निकलने के बाद अपने सांसदों से सफाई दिलवानी शुरू की। chirag paswan के सभी सांसद पार्टी में बने रहने की बात कह रहे हैं, लेकिन जिस तरह से सफाई का दौर शुरू हो चुका है उससे अटकलों का बाजार गर्म हो गया है। दरअसल साल 2021 में भी chirag paswan से नाराज होकर उनके छह में से पांच सांसदों ने बगावत कर दी थी। उस वक्त chirag paswan के चाचा पशुपति पारस के नेतृत्व में पांच सांसद अलग हो गए थे और chirag paswan अकेले पड़ गए थे। एक बार फिर से वही स्थिति बनती दिख रही है। chirag paswan अपने सांसदों से वीडियो जारी कराकर ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि पार्टी में सब कुछ ठीक है। chirag paswan के सभी सांसदों ने वीडियो जारी करके कहा कि वो पार्टी के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं और आरजेडी उनकी पार्टी को तोड़ने की साजिश रच रही है। 2024 के लोकसभा चुनाव में chirag paswan की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी यानी कि रामविलास पासवान की लोजपा ने पांच सीटों पर चुनाव लड़ा था और सभी पांच सीटों पर जीत हासिल की थी। चुनाव जीतने के बाद chirag paswan को केंद्र सरकार में मंत्री बनाया गया। केंद्रीय मंत्री chirag paswan ने पीएम मोदी की कई नीतियों पर विरोध करना शुरू कर दिया।
आरक्षण में क्रीमी लेयर, लेटरल एंट्री, जातिगत जनगणना और वक्फ बोर्ड जैसे कई मुद्दों पर chirag paswan ने पीएम मोदी और bjp से अलग स्टैंड लिया, जिसके बाद से ही लोजपा में टूट की अटकलें शुरू हो गईं। chirag paswan के लोजपा के पास पांच सांसद हैं, इसमें वो एक खुद हैं। बाकी अन्य चार सांसदों में से एक उनके बहनोई अरुण भारती हैं। इसके अलावा वीणा सिंह, राजेश वर्मा और शांभवी चौधरी हैं। chirag paswan ने अपने सोशल मीडिया पर लिखा कि आज की तारीख में विपक्ष के द्वारा जो ये भ्रम फैलाया जा रहा है मेरी पार्टी और मेरे सांसदों को लेकर, वो उसी साजिश को हवा देने की सोच है जो 2021 में रची गई थी। उस वक्त भी इन लोगों को लगा था कि chirag paswan को समाप्त कर देंगे, लेकिन उस वक्त ये लोग chirag paswan को समाप्त नहीं कर पाए और ना आगे कर पाएंगे। अब ऐसे में आप बताइए, भारतीय जनता पार्टी की ये चाल आपको कैसी लगी?